तो डीएसए सीखने की सीरीज में आज हम लोग देखने वाले हैं इंसर्शन ऑपरेशन। इंसर्शन में बेसिकली हम लोग देखेंगे इंसर्शन एट द बिगिनिंग। वैसे यहाँ पे अलग अलग इंसर्शन होते हैं, जैसे insertion at the beginning, at the end या फिर आफ्टर अ नोड। लेकिन यहाँ पे हम लोग फिलहाल फोकस करेंगे इंसर्शन एट द बिगिनिंग, क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं समझने के लिए। एक वीडियो में सारे को एक्सप्लेन कर पाना थोड़ा डिफिकल्ट है, वो अभी आपको पता चल जाएगा कि मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ। लेकिन फिलहाल आप ये मान के चलिए कि यहाँ पे हम लोग सारी चीज़ें अच्छे से पढ़ने वाले हैं और अलग अलग तरीके से समझने वाले हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैंने आपको बताया था लास्ट वीडियो में कि कोई भी ऑपरेशन हम लोग करते हैं, या तो क्लास के थ्रू कर सकते हो या तो आप स्ट्रक्चर के थ्रू कर सकते हो। तो ये एक अलग तरीका हो गया। उसके बाद दूसरा तरीका ये हो गया विदाउट मेथड, कि हमें इंसर्शन ऑपरेशन ही करना है लेकिन बिना किसी मेथड का यूज करना है। ओके, उसके बाद हमें मेथड क्रिएट करने के बाद इंसर्शन करने हैं और मेथड के थ्रू भी करने हैं, वहाँ पे भी हम अलग अलग तरीके से कर सकते हैं। या तो डायरेक्टली हम लोग एक ही मेथड के अंदर वैल्यू को प्रिंट करवाते हुए सारी चीज़ें करना है, या तो हमें रिटर्न करवा के। और साथ ही यहाँ पे हमें पॉइंटर को अच्छे से समझना है कि पॉइंटर जब हम लोग रिटर्न करवाएंगे तो उस केस में क्या बिहेवियर होगा, वो कैसे रिटर्न करवाएगा वैल्यू। तो ये सारी चीज़ें हैं समझने के लिए, इसीलिए यहाँ पे मैं सारी चीज़ों को अलग अलग वीडियो में समझाने की कोशिश करूँगा। तो यदि आपको एक वीडियो आ जाती है अच्छे से तो सारे आप इजीली समझ जाओगे। तो इंसर्शन एट द बिगिनिंग देखते हैं। तो देखिए इसमें बेसिकली क्या होगा, हमारा हमारे पास तीन नोड थे। यदि आपने लास्ट के थ्री वीडियोस देखे होंगे तो आपको पता होगा कि टोटल हम लोग थ्री नोड्स लिए हुए थे, node one, node two and node three. और नोड वन जो है इसको प्रेजेंट कर रहा था हेड वाला रेफरेंस वेरिएबल, या फिर आप हेड नोड भी बोल सकते हो, और इसी के थ्रू हम लोग एक्सेस कर पा रहे थे सारे नोड को। ओके, तो अब सिनेरियो क्या होगा कि एक नोड हम लोग अलग से लाएंगे और इसको हम लोग स्टार्टिंग में ऐड कर देंगे। तो यदि आपको डेटा को एक्सेस करना हो ट्रेवर्सल के थ्रू, तो आपका जो प्रिंट होना चाहिए वैल्यू वो होना चाहिए 40, उसके बाद 10, उसके बाद 20 और उसके बाद 30। तो यही हो गया इंसर्शन एट द बिगिनिंग. तो सिनेरियो कुछ ऐसा होगा कि जो हमारा हेड यहाँ पे पॉइंट कर रहा था नोड वन को, वो अब इसको ना पॉइंट करके ये पॉइंट कर रहा होगा बिगिनिंग को, तभी तो हम प्रिंट करवा पाएंगे। जब यहाँ पे शिफ्ट कर देंगे तो ये हमारे लिए इजी हो जाएगा सारे एलिमेंट को एक्सेस कर पाना। तो इसी अप्रोच को हम लोग कोड के थ्रू करने वाले हैं। फाइन, तो यहाँ पे हम लोग समझते हैं कोड के थ्रू। यदि लास्ट के तीन वीडियोज आप देखे होंगे तो आपको सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आएंगी। तो यहाँ पे बिल्कुल स्टार्टिंग से चलते हैं। आईओस्ट्रीम Using namespace standard main method लेने हैं तो इंट मेन और यहाँ पे कर्ली ब्रैकेट एंटर। अब यहाँ पे समझते हैं, देखिए सबसे पहले यहाँ पे हम लोग क्लास के थ्रू सारा काम करने वाले हैं और स्ट्रक्चर के थ्रू आप खुद करोगे, क्योंकि स्ट्रक्चर के थ्रू मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है कि यदि आपको क्लास आ जाती है तो स्ट्रक्चर के थ्रू कुछ भी नहीं है, या फिर यदि आपको स्ट्रक्चर आ जाती है तो क्लास के थ्रू करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। तो यहाँ पे क्लास के थ्रू हम लोग कर रहे हैं, तो यहाँ पे क्लास नोड और यहाँ पे एक ले लेते हैं इंट डेटा जो हमने किया हुआ था लास्ट टाइम, और यहाँ पे नोड एस्ट्रिक नेक्स्ट, फाइन। अब देखिए यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, एक मेथड बनाते हैं। मेथड नेम होगा हमारा यहाँ पे सिंपल हम लोग कर रहे हैं लिस्ट क्रिएट, जो लास्ट वीडियो हमने किया हुआ था। तो यहाँ पे void list create, okay, curly bracket enter, और यहाँ पे सेम वही रखते हैं, node asterisk head initial value null, यही कर रहे थे लास्ट वीडियो में। तो ये फर्स्ट नोड के लिए control V control V control V, ये हो गया। सेकंड नोड के लिए तो नोड टू, ये हो गया। थर्ड नोड के लिए तो नोड थ्री, और हम लोग क्या करेंगे, जो फोर्थ वाला नोड होगा जिसको हम लोग स्टार्टिंग में इंसर्ट कर रहे होंगे, इसको हम लोग नोड से प्रेजेंट कर रहे होंगे। तो यहाँ पे सिंपली ले लेते हैं नोड, ओके। और यहाँ पे हम लोग कर लेते हैं डीएमए, डायनेमिक मेमोरी एलोकेशन। तो उसके लिए यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, हेड इक्वल्स टू यहाँ पे आप कर सकते हो न्यू नोड और यहाँ पे सेमीकोलन, इसी को यहाँ पे कॉपी कर लिया, कंट्रोल वी कंट्रोल वी, यहाँ पे आप इसको पब्लिक ले लेना और यहाँ पे इसको कर लेते हैं नोड टू, ये हो गया नोड थ्री। और ये जो हमारा है ना नोड, इसको यहाँ पे हम लोग नहीं रखते हैं, इसको हम लोग अलग से मेथड क्रिएट करके इंसर्ट करवाएंगे, ओके। अभी हम लोग फिलहाल यही रख रहे हैं तीन, ओके। तो हेड नोड टू नोड थ्री, ओके। तो यहाँ पे जो हमने किया हुआ था हेड टेंड्स टू डेटा, और डेटा को यहाँ पे रख लेते हैं टेन, उसके बाद हेड टेन टू नेक्स्ट, और यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे थे, नोड टू कर रहे थे, क्योंकि ये नोड टू को पॉइंट कर रहा है, तो यहाँ पे आपको नोड टू लेना पड़ेगा, जो कि लास्ट वीडियो हमने देखा हुआ था। लास्ट वीडियो आप जरूर देख के आइए, लास्ट के तीन वीडियोज। तो यहाँ पे ये हो गया, उसके बाद इसी को यहाँ से कर लेते हैं कॉपी, कंट्रोल वी, यहाँ पे हमारा हो जाएगा, एक और कर लेते हैं कंट्रोल वी, यहाँ पे हो जाएगा नोड टू, तो node two tends to data, value हो जाएगी हमारी ट्वेंटी, यहाँ पे भी node two tends to next, ये पॉइंट कर रहा होगा थ्री को, और यहाँ पे हम लोग लिख रहे होंगे node three tends to data, यहाँ पे भी node three tends to next, ये यहाँ पे नल को प्रेजेंट कर रहा होगा, और यहाँ पे हमारी वैल्यू हो रही होगी थर्टी। ऑल राइट, तो ये हमारे तीन वैल्यूज इंसर्ट हो जाएंगे नोड में। अब हमें क्या करना है, प्रिंट नहीं करवाना अभी, एक मेथड को यहाँ पे कॉल करवाना है, मेथड नेम होगा इंसर्शन। तो आप यहाँ पे बोल सकते हो void list insert, curly bracket enter. List insert क्या करेगा वो यहाँ पे देखते हैं। ये मेथड यहाँ पे कॉल हो रही होगी, और मैंने आपको ये बताया था कि जब हम लोग एक नोड को क्रिएट करके उसको लिंक कर देते हैं, लिंक कैसे करते हैं, जो ये हम लोग लेते हैं head tends to next node two, यहाँ पे node two tends to next node three, तो इससे क्या हो रहा होता है, लिंक हो रहा होता है। तो जब हम लोग लिंक कर देते हैं तो हेड के पास इतनी एबिलिटी होती है कि वो सारे नोड के डेटा को एक्सेस कर पाए, तो इसीलिए यहाँ पे हेड को पास कर देंगे इस वाले लिस्ट इंसर्ट में। ओके, और एक यहाँ पे हम लोग वैल्यू पास करवाएंगे, आप चाहो तो यूजर के द्वारा डेटा एंटर करवा सकते हो, लेकिन यहाँ पे हम लोग डायरेक्टली पास कर लेंगे फोर्टी। ओके, तो यहाँ पे हम लोग दो वैल्यू पास कर रहे हैं, ये फोर्टी जो हमारा फोर्थ नोड होगा उसकी वैल्यू होगी, और इस हेड के थ्रू हम लोग लिंक करवाने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पे आपको लेना पड़ेगा नोड एस्ट्रिक हेड ही रख लेते हैं, ये जो वैल्यू आ रही है हेड, और यहाँ पे रख लेते हैं इंट डेटा, क्योंकि ये हमारे डेटा की तरह ट्रीट करेगा। या फिर यहाँ पे आप रख सकते हो आइटम, चाहो तो आप सेम नेम रख सकते हो, लेकिन यहाँ पे हम लोग चूंकि डेटा लिए हुए हैं तो इसको हम लोग आइटम ही रखते हैं, आप चाहो तो डेटा रख सकते हो। और यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, एक और क्रिएट करते हैं नोड, जो कि ये वाला होगा, जो हम लोग यहाँ पे कंसिडर कर रहे थे ये वाला, तो नोड इक्वल्स टू न्यू यहाँ पे नोड, और इसके थ्रू आप चाहो तो स्टार्टिंग में नल रख सकते हो, और नल रखने के बाद फिर यहाँ पे ले सकते हो node equals to new node, जो हम लोग यहाँ पे किए हुए हैं। पहले नल लिए हुए हैं और यहाँ पे हेड के बाद न्यू नोड ले रहे हैं। आप चाहो तो एक ही लाइन में ले सकते हो इस तरह। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, नोड टेंड्स टू डेटा, और डेटा में असाइन कर सकते हो ये वाला जो यहाँ पे हम लोग पास करवाए हैं। ओके, तो कंट्रोल वी, और एक हो जाएगा हमारा यहाँ पे node tends to next. Okay, और इस नेक्स्ट में हम लोग क्या करेंगे, ये वाला जो हेड आ रहा है इसको असाइन कर देंगे। तो इससे क्या हो जाएगा, हमारा लिंक हो जाएगा नोड, ये वाला जो नोड है ये हमारा लिंक हो जाएगा इसके साथ, क्योंकि अभी हेड कहाँ पे है, यहाँ पे है। तो लिंक होने के बाद ये इसको पॉइंट कर रहा होगा। यहाँ पे हम लोग क्या कर रहे हैं, जो हमारा ये वाला नोड है ना, इसी को डायरेक्टली हम लोग यहाँ पे प्रिंट करवाने की कोशिश करेंगे। वैसे यहाँ पे हम लोग मेथड बनाने वाले हैं, लेकिन यहाँ पे हम लोग ये देखते हैं कि क्या हम लोग इसको प्रिंट करवा पा रहे हैं कि नहीं। तो यहाँ पे हम लोग क्या कर लेते हैं, node tends to null curly bracket enter C out, यहाँ पे कर लिया नोड टेंड्स टू डेटा, और यहाँ पे कर लेते हैं हम लोग सिंपली डबल कोट्स, और यहाँ पे जाहिर सी बात है नोड टेंड्स टू नेक्स्ट, और इसी को असाइन कर देंगे हम लोग नोड में। तो देखते हैं यहाँ पे हमारी वैल्यू प्रिंट होती है कि नहीं। बिल्ड एंड रन करने से पहले यहाँ पे चूँकि हम लोग मेथड बनाए हैं तो इसको यहाँ पे डिक्लेयर भी करना पड़ेगा, ये मैंने आपको बताया हुआ था। तो यहाँ पे कहीं पे भी कर सकते हो, यहाँ पे कर लेते हैं। ये वैल्यू किस तरह का ले रहा है, यहाँ पे पॉइंटर टाइप का जो कि नोड है, तो यहाँ पे डेटा टाइप नोड। ये जो हम लोग क्लास लेते हैं ना, ये भी एक तरह से डेटा टाइप होता है। तो यहाँ पे डेटा टाइप नोड की तरह ट्रीट करेगा ये एस्ट्रिक सिंबल के साथ, क्योंकि ये रेफरेंस वाला डेटा टाइप है। तो ये नोड हो जाएगा एस्ट्रिक के साथ, और यहाँ पे आइटम, तो यहाँ पे आपको लेना पड़ेगा इन टाइप का। ऑल राइट, तो ये हो जाएगा आपका लिस्ट insert के लिए। लिस्ट क्रिएट के लिए भी आपको करना है, तो इसको यहाँ से कर लिया कॉपी, यहाँ पे मेन मेथड के अंदर कंट्रोल वी, यहाँ पे ये कुछ भी आर्गुमेंट नहीं ले रहा है तो ये ब्लैंक हो जाएगा हमारे लिए, और यहाँ पे मेथड कॉल हो जाएगी लिस्ट क्रिएट। ओके, तो लिस्ट क्रिएट डायरेक्टली कॉल होगी, जो भी यहाँ पे ऑपरेशन हम लोग परफॉर्म कर रहे हैं वो सारा चलेगा। यहाँ पे जब हम लोग आएंगे तो लिस्ट insert को कॉल करवा लेंगे। लिस्ट insert यहाँ पे जब कॉल होगी तो यहाँ पे ये प्रिंट करवा रहा है वैल्यू। अभी यहाँ पे इसको और हम लोग सेग्रीगेट करेंगे।
तो फिलहाल के लिए देख लेते हैं हमारी वैल्यू प्रिंट हो रही है कि नहीं। तो इसको सेव किया, यहाँ पे बिल्ड एंड रन किया, तो यहाँ पे एरर दे दिया है इसने, चूँकि ये कैपिटल में लेना होता है। तो फिर से इसको रन करते हैं, तो देख सकते हो यहाँ पे हमारी वैल्यू प्रिंट हो गई है। ओके, हमें यही लाना था 40, 10, 20, 30। अब यहाँ पे बोलोगे कि ये प्रिंट कैसे करवा रहा है। मैंने आपको बोला था कि जब यहाँ पे हम लोग हेड को असाइन कर देते हैं नोड 2 को, तो ये पॉइंट करने लगता है नोड 2 को। उसी तरह नोड 2 को हम लोग लिंक कर देते हैं नोड 3 के साथ, तो हेड जो है वो अकेले एबल होता है सारे को एक्सेस करने के लिए। अब यहाँ पे हमने क्या किया, जब हमने यहाँ पे मेथड बनाया लिस्ट insert के नाम से, तो यहाँ पे हम लोग पास करवा रहे हैं हेड को। इस हेड को हमने यहाँ पे लाया और यहाँ पे एक नोड 4 को लेके जो हम लोग यहाँ पे करते थे हेड टेंड्स टू डेटा 10, तो वही यहाँ पे हमने किया node tends to data item जो हम लोग यहाँ पे पास करवा रहे थे। और नोड टेंड्स टू नेक्स्ट में हमने क्या कर दिया, हेड असाइन कर दिया। तो अब ये क्या करेगा, ये जो है इसको पॉइंट करने लगेगा। ओके, अब यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, एक और मेथड बनाते हैं। उस मेथड को यहाँ पे कर लेते हैं वॉइड, मेथड नेम होगा हमारा लिस्ट ट्रेवर्सल। और लिस्ट ट्रेवर्सल में हम लोग क्या करेंगे, इस मेथड को कॉल करवाएंगे हम लोग लिस्ट insert के अंदर। अब यहाँ पे दो और चीज़ करेंगे, तो पहले ये कर लेते हैं वर्ड लिस्ट ट्रेवर्सल, और इसको यहाँ पे ना लेके यहाँ पे ले लेंगे। ओके, और यहाँ पे जब लिस्ट ट्रेवर्सल कॉल होगी तो यहीं पे हम लोग पास करवा लेंगे इस नोड को। ओके, और जब ये नोड यहाँ पे पास होगी तो यहाँ पे आपको लेना पड़ेगा सेम तरह का डेटा टाइप। तो नोड डेटा टाइप है तो नोड एस्ट्रिक ले लिया। उसके बाद ये वाले नोड उठ के आएगी यहाँ पे, तो यहाँ पे भी नोड ये आप ले सकते हो पॉइंटर, और इस पॉइंटर को डायरेक्टली यहाँ पे एक्सेस कर सकते हो while pointer not equal to null. तो यहाँ पे सी आउट पे पॉइंटर टेंड टू डेटा और यहाँ पे pointer tends to next. Okay, तो सिर्फ ये आप कर सकते हो, यहाँ पे डिक्लेरेशन, यहाँ पे कॉलिंग, यहाँ पे पासिंग नोड। तो जब ये उठ के आएगी वैल्यू यहाँ पे, तो यहाँ पे डायरेक्टली आप इसको एक्सेस कर सकते हो। तो इसको रन करवा के देख लेते हैं, अबाउट और यहाँ पे बिल्ड एंड रन।
तो देख सकते हो रिजल्ट हमारा सेम आ रहा है। फाइन। अब यहाँ पे देखिए सारी चीज़ें हमारे अलग अलग हो गए हैं, लिस्ट ट्रेवर्सल अलग हो गया है, लिस्ट insert अलग हो गया है, लिस्ट क्रिएट अलग हो गया है, और यहाँ पे मेन मेथड में हम लोग अलग से कॉल करवा रहे हैं लिस्ट क्रिएट को। यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, सारे का आप अलग अलग बैकअप लेते रहना। यहाँ पे आप कर सकते हो ये कि जो यहाँ पे आप कॉल करवा रहे हो लिस्ट ट्रेवर्सल को, यहाँ पे कॉल ना करवा के इस लिस्ट ट्रेवर्सल को आप यहीं पे कॉल करवाओ, ओके। और यहाँ पे ना डिक्लेयर करके इसको यहीं पे डिक्लेयर कर दो, ओके। और यहाँ पे ये जो नोड है इसको यहाँ पे रिटर्न कर दो, ओके। और चूंकि ये रिटर्न हो रहा है, टाइप क्या है, नोड टाइप का, तो यहाँ पे वॉइड ना लेके आप क्या ले लोगे, node asterisk, okay, node asterisk, क्योंकि ये रेफरेंस वेरिएबल है और ये मेथड तो सेम वही होगी, तो यहाँ पे भी ये हो जाएगा नोड एस्ट्रिक, ऑल राइट। यहाँ पे भी नोड एस्ट्रिक, क्योंकि जब यहाँ पे लिस्ट insert कॉल होगी और यहाँ पे जब नोड को हम लोग रिटर्न करवाएंगे, यहाँ पे जो हेड वाला नोड होगा, हेड वाले नोड को ही यहाँ पे हम लोग क्या कर लेंगे, असाइन कर देंगे वैल्यू जो यहाँ से रिटर्न होगी। इससे क्या होगा कि पॉइंटर जो है हेड, वो यहाँ पे पॉइंट ना करके अब वो यहाँ पे पॉइंट करेगा, ओके। ये नोड तो हमें मिल गए यहाँ पे, यहाँ पे यदि आप देखोगे तो नोड हमें मिल गए हैं, लेकिन जब यहाँ पे हम लोग नोड को रिटर्न करेंगे तो इसी हेड में असाइन कर देंगे, तो सिनेरियो हमारा ये रहेगा कि हेड पॉइंट करने लगेगा इस वाले नोड को। अब यदि यहाँ पे आप प्रिंट करवाओगे हेड को इसके बाद, तो आपको सेम रिजल्ट मिलेगा, लेकिन चूंकि हम लोग ट्रेवर्सल मेथड के थ्रू करवाना चाह रहे हैं तो यहाँ पे आपको पास कर देना होगा हेड वाले रेफरेंस वेरिएबल को। तो ये हेड उठ के आएगा यहाँ पे और ये अपना प्रिंट करवाता रहेगा। तो आपको यही करना था, लिस्ट ट्रेवर्सल को यहीं पे डिफाइन कर लेना था। तो देख लेते हैं इसको रन करवा के, आ, लेकिन उससे पहले यहाँ पे आपको इंट भी लेना पड़ेगा, ओके, क्योंकि लिस्ट ट्रेवर्सल जो है वो नोड के साथ साथ डेटा भी भेज रहा है। ये अपोजिट होता ना, लिस्ट insert में हम लोग कर रहे हैं ना रिटर्न, और ये तो हमारा वॉइड ही रहेगा।
यहाँ पे आप देखिए जो ये लिस्ट ट्रेवर्सल है ये तो वॉइड ही रहेगा ना, तो यहाँ पे हम लोग वॉइड ही रखते हैं। जो लिस्ट इंसर्ट है यहाँ पे हम लोग रिटर्न करवा रहे हैं, तो यहाँ पे होगा वो रिटर्न टाइप अच्छा से देख लीजिएगा। और यहाँ पे भी आपको हेड पास कर देना होगा। तो यहाँ पे रन कर लेते हैं, तो देख सकते हो हमारा सेम रिजल्ट आया। ओके, तो इस तरह आप लिस्ट ट्रेवर्सल कर सकते हो। अब यहाँ पे भी और इसको ब्रेक कर सकते हो, लेकिन इसको यहीं तक रखते हैं। अलग अलग मेथड के थ्रू आप क्या कर सकते हो, चीज़ों को इजीली रीडेबल बना सकते हो। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमने बहुत सारी चीज़ें अलग अलग तरीके से सॉल्व किया हुआ है। तो इसको बताने के लिए यहाँ पे मैंने इंसर्ट एट द बिगिनिंग को ही कवर किया हुआ है। तो आने वाले वीडियो में हम लोग और दो ऑपरेशंस को कवर कर लेंगे। तो उम्मीद है वीडियो जरूर अच्छी लगी होगी। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, happy learning.